हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे JCOS जवानों के लिए सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा जो फैसला आया हुआ है। और कह सकते हैं दोस्तों, JCOS जवानों ने जो सुप्रीम कोर्ट में केस किया था तो उनको एक बड़ा झटका लगा है। और इसमें दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया है उसको देखकर बाकी सब JCOS जवानों के लिए भी एक लेसन है। तो इसको दोस्तों ज़रूर ध्यान से सुने कि अभी ये क्या फ़ैसला है, क्योंकि ये सभी JCOS जवानों के लिए होने वाला है। और ये एक नॉर्मल प्रोसेस है जिसमें कि जो है हर JCOS जवान जो है ये स्टेप्स लेते हैं। और ये बात कर रहे हैं दोस्तों हम जो JCOS जवान के जो री एम्प्लॉयमेंट होता है उसको लेकर बात कर रहे हैं हम लोग। तो दोस्तों इसमें क्या मुद्दा है और किस तरीके से जो है JCOS जवानों के एक बड़ा झटका है सुप्रीम कोर्ट ने जो अभी लेटेस्ट ऑर्डर निकाला है उसमें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके डिटेल में कि क्या ये ऑर्डर है और किस तरीके से जो है ये जवानों और पूर्व सैनिकों का जो झटके वाली खबर है। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों ये केस ये है कि जैसा कि आप जानते हैं कि रिटायरमेंट से पहले जो है बहुत सारे जो JCOS जवान हैं वो एक नई जॉब अप्लाई करना चाहते हैं। कई लोग जो है पहले रिटायर होके जा रहे होते हैं तो उनके पास कुछ और जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ होती है। तो दोस्तों ऐसा ही इस केस में भी हुआ था और अभी दो महीने रह गए थे रिटायरमेंट के, तो कोई जॉब वैकेंसी निकली थी। दोस्तों जो इस इस पर्टिकुलर केस में जो हुआ था उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो उन्होंने दो महीने पहले जो है उसमें जॉब पे अप्लाई कर दिया था और जॉब इंटरव्यू हो गया, बाकी सब टेस्ट उस्ट के बाद से लगभग सात आठ महीने लग जाते हैं। तो इन्होंने सोचा था कि जिस टाइम तक रिटायर होंगे उसके रिटायर होने के जो है दो तीन महीने बाद एक नई जॉब होगी। तो हर आदमी सोचता है कि भाई बेनिफिट रहेगा और ज़्यादा दिन तक विदाउट सैलरी बैठने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों उसी तरीके से इन JCOS जवानों ने जो है अप्लाई किया था, पाँच छः लोग हैं, और उन्होंने जो है बाकायदा जो भी उस पर्टिकुलर एग्ज़ाम के, उस पर्टिकुलर जॉब के लिए जो टेस्ट थे वो टेस्ट भी उन्होंने प्रॉपरली पास किया। उसके बाद से जो भी उनके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी पूरा हुआ और उसके बाद से दोस्तों जो फाइनल होता है वो उनको ऑफ़र लेटर भी जारी कर दिया गया।
अब दोस्तों जब ऑफ़र लेटर जारी करते हैं उसके बाद से जब ज्वाइनिंग होता है तो एक बार फिर से जो है सारे डॉक्यूमेंट्स का वेरीफाई करते हैं, क्योंकि ऑफ़र लेटर तब वैलिड होता है जब सब आपका जो जो आपने कहा था और जो जो जॉब की रिक्वायरमेंट अगर आप फुलफ़िल करते हैं तो जाके आपको जो है इसका बेनिफिट मिलता है। तो दोस्तों जब ऑफ़र लेटर के टाइम पे और जब ज्वाइनिंग के टाइम पे जब डॉक्यूमेंट चेक किए गए तो उस टाइम पे जो है उनको रिजेक्ट कर दिया गया। और रिजेक्शन का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीज़न था, वो रीज़न ये था कि जिस टाइम पे जॉब के लिए अप्लाई किया था उस टाइम पे वो एक्स सर्विस मैन नहीं थे। जब वो ज्वाइन करने आए हैं तब वो एक्स सर्विस मैन है और सारी की सारी जो ज़रूरतें हैं, जो सारी की सारी जो एलिजिबिलिटी है वो उसको पूरा कर रहे हैं। लेकिन मुद्दा ये था कि दोस्तों जिस टाइम पे वो उन्होंने जॉब के लिए अप्लाई किया, और ऐसा बहुत लोग करते हैं कि आज कोई जॉब निकली हुई है तो वो सोचते हैं कि अप्लाई कर देते हैं और जिस टाइम तक रिटायर होंगे उस टाइम तक जो है जॉब की प्रोसेसिंग शुरू हो जाएगी, तो कुछ महीने बाद जो है उस जॉब को वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों उसका जो है उन्होंने जो जो भी जिन्होंने भी ये जॉब अपॉर्चुनिटीज़ निकाली थी उन्होंने ज्वाइन नहीं करवाया और इसके लिए जो है कोर्ट में केस दायर किया गया था, जहाँ पे ये उम्मीद थी कि उनके पक्ष में फैसला आएगा। लेकिन दोस्तों जो नियम है वो आप नियम के ख़िलाफ़ नहीं जा सकते। अगर एक्स सर्विस मैन के लिए जॉब निकली है और उस दिन आप जॉब में हो, उस दिन आप एक्स सर्विस मैन नहीं हो जिस दिन आपने अप्लाई किया है, बेशक आप रिटायरमेंट के बाद से चार महीने बाद आप एक्स सर्विस मैन हो, आप ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन क्योंकि जिस दिन अप्लाई कर रहे हो उस दिन उसमें लिखा है कि it this vacancy is for ex service man, तो वो वैकेंसी दोस्तों एक्स सर्विस मैन के लिए ही है, तो उस दिन आप जॉब पे नहीं होने चाहिए थे। तो सेम दोस्तों जो है सुप्रीम कोर्ट में भी इसका आ, केस चला और फाइनली जो है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी यही ऑर्डर आएगा कि जो एक्स सर्विस मैन है जिस दिन वो अप्लाई कर रहे हैं उस दिन वो किसी जॉब में नहीं होने चाहिए। तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी जो है सेम आदेश है और इस तरीके से जो है जहाँ पे जॉब ज्वाइनिंग करने जा रहे थे वहाँ पे उनको जॉब ज्वाइनिंग नहीं मिली। और एक तरीके से दोस्तों झटका ही है, क्योंकि सब कुछ तैयार होने के बाद से सिर्फ आपको जॉब ज्वाइन करना है। अब एक नई चीज़, एक नए जॉब में, एम्प्लॉयमेंट में जॉब तो फिर भी मिल जाएगी, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जहाँ पे आदमी ने अपना मन बना लिया होता है कि अब जॉब लग गई है, फिर आगे के प्लानिंग होती है। लेकिन जो नियम है उसको पालन करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आप लोग में भी कोई भी अगर रिटायरमेंट से पहले ऐसी कोई प्लानिंग कर रहे हैं तो कृपया जो जॉब के इंस्ट्रक्शंस हैं, जहाँ पे स्पेसिफिकली एक्स सर्विसमैन लिखा हुआ है, जहाँ पे वो टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी हुई है, तो उसके ख़िलाफ़ जाने पर जो है ऐसी दिक्कत आ सकती है। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, जहाँ पे 18 महीने का DA Arrear पे एक बार फिर से जो है चर्चा तेज हो गई है और 18 महीने का DA Arrear एक फरवरी को जो है एक बार फिर से जो है कैबिनेट की मीटिंग जो है होने जा रही है और ये कैबिनेट की मीटिंग बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगी। बहुत सारे मुद्दे हैं केंद्रीय कर्मचारियों के, ओल्ड पेंशन स्कीम को लेके, OROP के लेके, इक्वल एमएसपी को लेकर, और उसके बाद जो ज़बरदस्त तरीका है वो है आपका 18 महीने का DA Arrear. तो एक फरवरी जो है एक बहुत इम्पोर्टेंट डे रहेगा जहाँ पे ये क्लियर होगा कि जो केंद्रीय कर्मचारी हैं, जो उनकी डिमांड्स हैं, जहाँ पे उन्होंने केंद्रीय कर्मचारियों की तरफ से भी जो है 31 जैन 2024 का लास्ट डेट दी गई है कि तब तक जो है सरकार से उम्मीद कर रहे हैं कि कुछ फैसला आ जाए। नहीं तो दोस्तों एक 18 महीने का DA Arrear पे भी जो है जो केंद्रीय कर्मचारियों का संगठन है उन्होंने आंदोलन करने की बात की है। दोस्तों ये थे दो इम्पॉर्टेंट अपडेट, 18 महीने का DA arrear, old pension scheme OROP, और सबसे बड़ी चीज़ है जो, जो सुप्रीम कोर्ट ने जो एक, एक बहुत अच्छा फैसला दिया है, जहाँ पे जो है आने वाले टाइम में जो है काफ़ी लोगों को जो है इस फैसले से जो है ध्यान में रखते हुए कोई भी अप्लाई करना पड़ेगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.